किसान आंदोलन क्यों कर रहे हैं, kisanon ki Mang kya hai और सरकार कहां तक मानने को तैयार है? 3 नए कृषि कानून क्या हैं? किसान आंदोलन पर देश और दुनिया क्या कह रही है? किसान आंदोलन से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण बातें जिन्हें जानना बेहद जरूरी है। नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने पसंदीदा YouTube channel Pradeep legal help में। मैं आपका मित्र प्रदीप गौड़ एडवोकेट। दोस्तों, वीडियो थोड़ा लंबा होगा लेकिन वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, वीडियो काफी हेल्पफुल होने वाला है। किसान आंदोलन से जुड़ी संपूर्ण जानकारी आप तक बहुत ही सहजता के साथ पहुंचाने का प्रयास करूंगा। दोस्तों, आइए शुरू करते हैं। पिछले कई दिनों से राजधानी दिल्ली की सीमा पर पंजाब, हरियाणा और कुछ दूसरे राज्य के किसानों का प्रदर्शन जारी है। ये किसान अध्यादेश के जरिए बनाए गए तीनों नए कृषि कानून को वापस लेने की मांग कर रहे हैं। इन किसानों ने बीते 8 दिसंबर को भारत बंद का आह्वान किया था, जिसे करीब 2 दर्जन विपक्षी राजनीतिक पार्टियों और विभिन्न किसान संगठनों का समर्थन मिला था। इस प्रदर्शन के दौरान केंद्र सरकार और किसान नेताओं के बीच कई राउंड की बातचीत हुई, लेकिन कोई भी नतीजा नहीं निकला। किसान संगठनों के कुछ प्रतिनिधियों से गृह मंत्री अमित शाह की मुलाकात से भी कोई रास्ता नहीं निकला। दिल्ली के बॉर्डर पर दिन रात बैठे किसान तीनों कानून को वापस लेने की मांग कर रहे हैं, जबकि केंद्र सरकार कानून के कुछ विवादास्पद हिस्से में संशोधन के लिए तैयार है। सरकार यह भी दावा कर रही है कि नए कानूनों से किसानों का कोई भी नुकसान नहीं होगा। लगभग 17 दिनों से चल रहे इस प्रदर्शन को लेकर ढेरों सवाल पूछे जा रहे हैं। इसीलिए हमने इस वीडियो के माध्यम से कुछ सवालों के जवाब देने की कोशिश की है। आइए जानते हैं कि आखिर किसान प्रदर्शन क्यों कर रहे हैं। दोस्तों, 20 और 22 सितंबर 2020 को भारत की संसद ने कृषि संबंधी 3 विधेयकों को पारित किया। 27 सितंबर को भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने इन विधेयकों को मंजूरी दे दी, जिसके बाद ये तीनों कानून बन गए। इन कानूनों के प्रावधानों के विरोध में किसान प्रदर्शन कर रहे हैं। इन कानूनों के जरिए मौजूदा एपीएमसी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी की मंडियों के साथ साथ निजी कंपनियों को भी किसानों के साथ अनुबंधी खेती, खाद्यान्नों की खरीद और भंडारण के अलावा बिक्री करने का अधिकार होगा। विरोध प्रदर्शन करने वाले किसानों को इस बात की आशंका है कि सरकार किसानों से गेहूं और धान जैसी फसलों की खरीद को कम करते हुए बंद कर सकती है और उन्हें पूरी तरह से बाजार के भरोसे रहना होगा। किसानों को इस बात की आशंका भी है कि इससे निजी कंपनियों को फायदा होगा और न्यूनतम समर्थन मूल्य के खत्म होने से किसानों की मुश्किलें बढ़ेंगी। हालांकि तीनों नए कानून में एपीएमसी मंडियों के बंद करने या एमएसपी सिस्टम को खत्म करने की बात शामिल नहीं है, लेकिन किसानों को डर यह है कि इन कानूनों के जरिए निजी कंपनियों के इस बाजार में आने से अंत में यही होना है। 2019-20 में केंद्र सरकार ने पंजाब और हरियाणा में 80,000 करोड़ रुपए के गेहूं और धान की खरीद की। इनमें से अधिकांश किसान छोटे और सीमांत किसान हैं। निजी कंपनियों के आने से सरकार अनाज की खरीद कम कर सकती है या बंद कर सकती है। इस आशंका के चलते ही पंजाब के किसानों ने इन कानूनों के विरोध में जून जुलाई से ही प्रदर्शन शुरू कर दिया था। हरियाणा के किसान विरोध प्रदर्शन में सितंबर में शामिल हुए। पंजाब और हरियाणा में यह विरोध प्रदर्शन पिछले कुछ महीनों से चल रहा था, लेकिन तब केंद्र सरकार और विरोध प्रदर्शन कर रहे किसानों के बीच कोई भी बातचीत नहीं हुई। हालांकि तीनों कानून का राजनीतिक विरोध भी होने लगा था। ऐसे में विरोध प्रदर्शन करने वाले किसान 26-27 नवंबर को दिल्ली की सीमा तक पहुंच गए। इसके बाद सरकार ने किसान संगठनों से बातचीत शुरू की। इसके बाद पंजाब और हरियाणा के अलावा दूसरे राज्यों के किसान भी विरोध प्रदर्शन में शामिल होने शुरू हुए। दोस्तों, आइए जानते हैं कि तीन नए कृषि कानून क्या हैं।
किसान जिन 3 कृषि कानून का विरोध कर रहे हैं वे कानून कुछ इस तरह हैं। नंबर 1, कृषक उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन व सरलीकरण कानून 2020। नंबर 2, कृषक सशक्तिकरण व संरक्षण कीमत आश्वासन और कृषि सेवा पर करार कानून 2020। और तीसरा है आवश्यक वस्तु संशोधन कानून 2020। इन कानूनों के तहत किसान अपने कृषि उत्पादों की खरीद बिक्री एपीएमसी मंडी से अलग खुले बाजार में भी कर सकते हैं। किसान इसी मुद्दे पर सबसे ज्यादा विरोध कर रहे हैं। किसानों का कहना है कि अगर वे एपीएमसी के मंडियों से बाहर बाजार दर पर अपना फसल बेचते हैं तो हो सकता है कि उन्हें थोड़े समय तक फायदा हो, लेकिन बाद में एमएसपी की तरह निश्चित दर पर भुगतान की कोई गारंटी नहीं होगी। प्रदर्शन कर रहे किसानों को इस बात की आशंका भी है कि इस कानून के रहते हुए उन्हें न्यूनतम समर्थन मूल्य भी नहीं मिल पाएगा। हालांकि सरकार का कहना है कि कृषि कानून एमएसपी सिस्टम और एपीएमसी मंडियों को प्रभावित नहीं करते हैं। किसान यह भी पूछ रहे हैं कि एपीएमसी मंडियों के नहीं रहने पर आड़तियों और कमीशन एजेंटों का क्या होगा। नए कानून के तहत अनुबंधीय खेती को मंजूरी दी गई है, यानी अब किसान थोक विक्रेताओं, प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज और प्राइवेट कंपनी से सीधे अनुबंध करके अनाज का उत्पादन कर सकते हैं। इसमें फसल की कीमत पर बात तय करके अनुबंध किया जा सकता है। सरकार का दावा है कि इस प्रावधान से किसानों को पूरा मुनाफा होगा, बिचौलियों को कोई हिस्सा नहीं देना होगा। लेकिन किसान अनुबंधीय खेती का विरोध कर रहे हैं। इसको लेकर किसानों को दो प्रमुख चिंताएं हैं। पहली चिंता तो यही है कि क्या ग्रामीण किसान निजी कंपनियों से अपने फसल की उचित कीमत के लिए मोलभाव करने की स्थिति में होगा, और दूसरी चिंता उन्हें आशंका है कि निजी कंपनियां गुणवत्ता के आधार पर उनके फसल की कीमत कम कर सकती हैं, खरीद बंद कर सकती हैं। नए कानून की मदद से सरकार ने दलहन, तिलहन, प्याज और आलू को आवश्यक वस्तु की सूची से हटा चुकी है। सरकार का कहना है कि इससे इन उत्पादों के भंडारण पर कोई रोक नहीं होगी, इससे निजी निवेश आएगा और कीमतें स्थिर रहेंगी।
दूसरी ओर किसानों का कहना है कि इन प्रावधानों से निजी कंपनियां बड़े पैमाने पर इन उत्पादों का भंडारण करने लगेंगी और अपने फायदे के लिए बाजार में इन उत्पादों की आपूर्ति में कृत्रिम कमी पैदा की जाएगी। किसानों का यह भी कहना है कि जब उन्हें ऐसी कंपनियों की इच्छा के मुताबिक उत्पादन करना होगा और उन्हें कीमतें भी कम मिलेंगी। दोस्तों, किसान की मांग क्या है और सरकार कहां तक मानने को तैयार है? तो किसान तीनों कानून को पूरी तरह वापस लेने की मांग कर रहे हैं। वे इन कानून में किसी संशोधन के लिए तैयार नहीं हैं। किसान की मांग है कि सरकार संसद का विशेष सत्र बुलाकर इन तीनों कानूनों को निरस्त करे। किसान संघ कृषि उत्पादों की एमएसपी से कम मूल्य पर खरीद को दंडनीय अपराध के दायरे में लाने की मांग भी कर रहे हैं। इसके अलावा वे धान गेहूं की फसल की सरकारी खरीद को सुनिश्चित करने की मांग भी कर रहे हैं। केंद्र सरकार इन तीनों कानून को लेकर किसान नेताओं के कई वर्गों से बात की है। सूत्रों और मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस मामले में निजी कंपनियों को रेगुलेट करने की व्यवस्था और फ्रेमवर्क लाने के लिए सरकार तैयार है। सरकार एमएसपी बहाल रखने और एपीएमसी मंडियों को मजबूत करने के लिए लिखित आश्वासन भी देने को तैयार है। सरकार इस बात के लिए भी तैयार है कि किसान और निजी कंपनियों में किसी विवाद का फैसला सब डिविजनल मजिस्ट्रेट के जरिए ही नहीं होगा, बल्कि किसानों के सामने अदालत जाने का विकल्प भी होगा। लेकिन किसान सरकार के इन संशोधन से संतुष्ट नहीं हैं।